नमस्कार साथियों, जय हिंद। कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करता हूं कि बहुत अच्छे हैं और आपकी तैयारी सुचारू रूप से चल रही होगी। मेरा नाम मयंक है और मैं आपको यहाँ पर कंप्यूटर का प्रैक्टिस सेट करा रहा हूँ जो आपके Indian Army में क्लर्क के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। तो लगातार हमने पिछले कई दिनों से, कई हफ्तों से थर्सडे, फ्राइडे और सैटरडे को अपने प्रैक्टिस सेट कंटिन्यू किए हैं। इसी क्रम में साथियों आज हम लोग फिर से आगे के प्रैक्टिस सेट करने वाले हैं। तो एक बार सभी प्यारे बच्चों को जय हिंद। जल्दी से जुड़ जाइए सभी लोग और शानदार तरीके से हम लोग अपने इस प्रैक्टिस सेट को आगे बढ़ाते हैं। एक रैपिड फायर राउंड की तरह हम लोग इस प्रैक्टिस सेट को करेंगे, चीज़ों को, चीज़ों में अपनी समझ भी बनाएंगे, चीज़ों को याद भी करेंगे, रिवीजन भी करेंगे, बहुत कुछ होगा जो कि हम लोग यहाँ पर करने वाले हैं साथियों। तो बिल्कुल रेसर सुरजीत जी, आकाश वर्मा जी, सभी प्यारे बच्चों का बहुत बहुत स्वागत है। जल्दी से आ जाइए सभी प्यारे बच्चे, बहुत बढ़िया। Indian Army जी आइए, पहला प्रैक्टिस सेट का पहला प्रश्न यहाँ पर ध्यान से देखते हैं। पहला कंप्यूटर माउस किसने बनाया था? पहला कंप्यूटर माउस, माउस किसने बनाया था? डगलस एंजलबर्ट ने बनाया था, ओरेनियल कूधर ने बनाया था, या विलियम इंग्लिश ने, या रॉबर्ट जावकी ने? तो आपने किसने बनाया था आपको ये बताना है, फटाफट बता दीजिए सभी प्यारे बच्चे, फटाफट बताएंगे। हाँ जी, राम राम भैया, चलो फटाफट बता दो, क्या लगता है सही कौन सा हो जाएगा? ए बी सी डी में से सभी प्यारे बच्चे बता देंगे। बहुत बढ़िया, हाँ जी बिल्कुल, बहुत बढ़िया, शानदार शानदार, बेहतरीन, जबरदस्त। फटाफट बताएंगे सभी प्यारे बच्चे, क्या लगता है सही उत्तर क्या हो जाएगा? बिल्कुल, हाँ जी सर, क्या लग रहा है सही क्या होगा? बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। देखिए आपने विलियम इंग्लिश का नाम भी सुना होगा कि लगभग 1960 में विलियम इंग्लिश ने भी माउस का, माउस का, कंप्यूटर माउस का आविष्कार किया था। लेकिन मुख्यतः, जी हाँ, मुख्यतः आपका जो डगलस एंजलबर्ट है, इनका नाम बहुत फेमस है, माउस के साथ जोड़ा जाता है। क्यों ऐसा है? क्योंकि यहाँ ये जो स्टैंडर्ड रिसर्च कंपनी है, standard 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 research company है, इसके द्वारा, इसके द्वारा माउस, प्रथम माउस निर्मित किया गया था। रिसर्च इंस्टीट्यूट आप कह सकते हैं, research institute, standard research institute, इसके द्वारा जो पहला माउस है वो लगभग 1960s के आसपास बनाया गया, 1960 के आसपास बनाया गया। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। जी हाँ बिल्कुल। हाँ आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपके सामने आ रहा है, ध्यान से देखिएगा कि अच्छा एक चीज और बताइए कि कीबोर्ड किसने बनाया था? किसी कोई बच्चा बताना चाहेगा कि कीबोर्ड किसने बनाया था? ये जो कीबोर्ड है इसको किसने बनाया था? कीबोर्ड, कीबोर्ड किसने बनाया था? तो क्रिस्टोफर लेथम सोल्स ने बनाया था। किसने बनाया था? क्रिस्टोफर लैथम सोल्स ने बनाया था, लैथम सोल्स ने बनाया था, क्रिस्टोफर लैथम सोल्स ने बनाया था, ये बात याद रखिएगा। इसके अलावा अगर मैं बात करता हूं अगले प्रश्न की, तो अगला प्रश्न ध्यान से देखिएगा। हाँ हो जाएगी, बुक भी ऑर्डर हो जाएगी, सारी चीजें हो जाएंगी, घबराने की जरूरत नहीं है, ठीक है। लैपटॉप का अगला प्रश्न है, लैपटॉप का डिफॉल्ट पॉइंटिंग डिवाइस कौन सा है? सभी प्यारे बच्चे इसका उत्तर देंगे। टैप पैड है, ऑप्टिकल माउस है, टच पैड है या सेंसिटिव स्क्रीन है। Which is a default pointing device of laptop. जो लैपटॉप होता है उस लैपटॉप का जो मुख्य पॉइंटिंग डिवाइस है वे कौन सा है, एक बार सभी प्यारे बच्चे बता दीजिएगा। बिल्कुल हाँ जी, हाँ, हेल्पलाइन नंबर प्लीज एक बार पिन कर दीजिए, हेल्पलाइन नंबर कौन सा है अपना? जी बिल्कुल ठीक, हाँ तो यहाँ पर यहाँ पर क्या सही हो जाएगा, तो जो आपका टच पैड होता है प्यारे बच्चों, ये जो टच पैड है, ये टच पैड आपने देखा होगा, जो लैपटॉप है इस लैपटॉप की आपने ऐसा देखा होगा तो यहाँ पर एक टच पैड बना रहता है, बना रहता है कि नहीं बना रहता है? ये जो टच पैड होता है ये डिफॉल्ट रूप से लैपटॉप में आता है, ये डिफॉल्ट रूप से लैपटॉप में आता है, यस और नो। तो ये आपका डिफॉल्ट पॉइंटिंग डिवाइस है आपका कौन सा? टच पैड, याद रखेंगे, यस और नो। बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बढ़िया तारकेश्वर जी, नितिन जी बहुत ही शानदार उत्तर दे रहे हैं, बिल्कुल हाँ ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं साथियों, अगला प्रश्न, अगला प्रश्न ध्यान से देखिए। अगला प्रश्न आपके सामने है, कंप्यूटर स्क्रीन पर ब्लिंकिंग करने वाला सिंबल क्या होता है? जो कंप्यूटर स्क्रीन होती है, मान लीजिए ये कंप्यूटर स्क्रीन है, इस पर कुछ ब्लिंक करता है, ऐसे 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 ये ब्लिंक करता रहता है, ये ब्लिंक करता है, ब्लिंक करता है, इसे क्या कहते हैं? माउस कहते हैं, लोगो कहते हैं, हैंड कहते हैं, कर्सर कहते हैं या पाम कहते हैं? क्या कहते हैं प्यारे बच्चों? आप लोग इसका उत्तर बताएंगे, इसे क्या कहते हैं? हाँ जी बहुत बढ़िया, कंप्यूटर की स्क्रीन पर ब्लिंक करने वाला ये क्या होता है बताइए, सभी प्यारे बच्चे बताएंगे वाला सिंबल क्या कहलाता है, बिल्कुल बताइएगा, सभी प्यारे बच्चों का उत्तर आना चाहिए। बिल्कुल बहुत ही शानदार। देखिए हेल्पलाइन नंबर आपको मिल गया है, अगर कोई भी समस्या आती है तो आप हेल्पलाइन पे संपर्क कर सकते हैं हमारा nine eight one eight four eight nine one four seven. ठीक है भैया, कर्सर कहते हैं, बहुत ही शानदार, बहुत ही शानदार अवनीश सेन जी, जी हाँ बिल्कुल ठीक है ठीक है ठीक है, बहुत बढ़िया। तो इसे आप लोग किस नाम से जानते हैं? कर्सर के नाम से जानते हैं, ये बात ध्यान रखिएगा, किस नाम से जानते हैं? कर्सर के नाम से जानते हैं। अगला प्रश्न ध्यान से देखिए, अगला प्रश्न आप लोग ध्यान से देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन इनपुट डिवाइस है, कौन सा इनपुट डिवाइस है? देखिए इनपुट आउटपुट डिवाइस पहचानने के प्रश्न आपसे अधिकतर पूछे जाते हैं और इनका आप जितने ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतनी अच्छी आपकी इनकी तैयारी हो जाएगी। बताइए कौन सा इनपुट डिवाइस, क्या कीबोर्ड एक इनपुट डिवाइस है, क्या पॉइंटर एक इनपुट डिवाइस है, क्या स्पीकर एक इनपुट डिवाइस है, क्या स्कैनर एक इनपुट डिवाइस है या आपका प्लॉटर इनपुट डिवाइस है? तो बताइए तो हम जानते हैं कि प्लॉटर जो है एक आउटपुट डिवाइस है। प्लॉटर क्या है? आउटपुट डिवाइस है। स्पीकर एक आउटपुट डिवाइस है, उनसे जिससे हमें क्या कुछ रिजल्ट प्राप्त हो रहा है वो आउटपुट डिवाइस होते हैं। तो यहाँ पर पहला, दूसरा और तीसरा, पहला, दूसरा और चौथा, यानी पहला, दूसरा और चौथा, यहाँ पर ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? तो ई इज करेक्ट हो जाएगा, यानी कीबोर्ड, पॉइंटर और स्कैनर क्या है? आपका इनपुट डिवाइस है। ये बात ध्यान रखना है। रखोगे ध्यान? यस और नो एक बार बता दीजिए। हाँ जी सर, रखेंगे ध्यान, ठीक है, कोई बात नहीं। चलिए बहुत बढ़िया। क्या इतनी बातें क्लियर है? हाँ जी, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न ध्यान से देखिए, निम्नलिखित में से कौन से इनपुट डिवाइस है? आपको बताना है कौन से इनपुट डिवाइस है। तो इनपुट डिवाइस आपको फाइंड करना है इस प्रश्न में भी। तो ध्यान से देखिएगा, माउस है, कीबोर्ड है, स्कैनर है या ऑल ऑफ दीज है, यानी ये सभी है। बताइएगा बिल्कुल। ये ये बिल्कुल इससे संबंधित जानकारी धर्मेंद्र सर आकर बता देंगे, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है। जितेंद्र जी बिल्कुल आपका क्वेश्चन मैं नोट कर लेता हूँ, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है। सरकारी बाबूजी उत्तर दीजिए। यशवंत जी बिल्कुल, विशाल पासवान जी, क्या लगता है जितेंद्र कुमार जी सही उत्तर क्या हो जाएगा? बहुत बढ़िया प्यारे बच्चों, हाँ जी बिल्कुल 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 सही उत्तर दे रहे हैं डी ऑप्शन, यानी जो स्कैनर है प्यारे बच्चे ये भी क्या है, एक इनपुट डिवाइस है, एक इनपुट डिवाइस है। आपका कीबोर्ड क्या है, एक इनपुट डिवाइस है, इनपुट डिवाइस है। माउस क्या है, एक इनपुट डिवाइस है। और इनपुट डिवाइस के साथ साथ इसे आप लोग और किस नाम से जानते हो, पॉइंटिंग डिवाइस के नाम से भी जानते हो प्यारे बच्चे। और इसके अलावा इसे आप लोग ट्रैक बॉल, इनपुट डिवाइस में और कौन कौन से आते हैं, तो इनपुट डिवाइस के अंदर बेटा ट्रैक बॉल, ट्रैक बॉल आता है। ट्रैक बॉल के अलावा अगर मैं बात करूं लाइट पेन आता है, क्या आता है, लाइट पेन आता है, लाइट पेन आता है। लाइट पेन के अलावा अगर मैं बात करूं ओसीआर आता है, ओसीआर आता है, ओएमआर आता है, ओएमआर आता है, बीसीआर आता है। ये सब क्या है, ये सब प्यारे बच्चे आपका इनपुट डिवाइस है। ये सब क्या है, आपका इनपुट डिवाइस है। ये बात ध्यान रखना, रखोगे ध्यान, यस और नो? बिल्कुल, बहुत बढ़िया। ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्नाइजेशन, जी हाँ, optical markup reader, barcode recognition, जी हाँ, हाँ ठीक है, बिल्कुल। बुक ऑर्डर हो रही है बेटा, आप बिल्कुल कर लीजिए। आप हेल्पलाइन नंबर पर संपर्क कर सकते हैं, हेल्पलाइन नंबर आपको दिया गया है। एक बार कॉल करिएगा, नहीं लगे थोड़ा सा वेट करिएगा, फिर से लगाइएगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा ट्रैफिक है आज, ठीक है।
हाँ ठीक है। कौन सी कर्सर, कौन सी की कर्सर के बाईं ओर के अक्षर को डिलीट करती है, आपको बताना है। जी हाँ, जैसे कोई कर्सर है, प्रश्न ध्यान से समझिए, ये कोई कर्सर है, इस कर्सर से जो बाईं ओर, जो बाईं ओर, जो बाईं ओर अक्षर लिखा हुआ है उसको कौन सी की है जो डिलीट करती है, आपको बताना है। कौन सी की है जो डिलीट करती है प्यारे बच्चों? जी हाँ, कौन सी करती है? एंड करती है, एंड, एंड की, एंड की करती है, एंड, एंड की करती है डिलीट, या फिर आपकी एंड की के अलावा आपकी बैक स्पेस की करती है, होम की करती है, या डिलीट की करती है, कौन सी करती है? तो आप लोग जानते हो डिलीट की से क्या होता है, तो डिलीट की से आपके दाईं ओर के जो अक्षर होते हैं वे डिलीट हो जाते हैं, बैक स्पेस से आपके जो बाईं ओर के अच्छे हैं अक्षर हैं वे डिलीट हो जाते हैं। तो प्रश्न आपसे यही पूछा था, तो आपका एकदम सही उत्तर क्या हो जाएगा? राजवीर मोहर जी, मुश्ताक आलम जी, बिल्कुल back space is the right answer. क्या इतनी बातें क्लियर हैं? यशवंत पाल जी, ठीक है भैया, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने है, माउस, ट्रैक बॉल और जॉयस्टिक निम्नलिखित के किसके उदाहरण है, आपको बताना है। Mouse, track ball, joystick are example of किसके उदाहरण हैं? पॉइंटिंग डिवाइसेस के उदाहरण हैं, पेन इनपुट डिवाइसेस के उदाहरण हैं, डेटा कलेक्शन डिवाइसेस के उदाहरण हैं, या मल्टीमीडिया डिवाइसेस के उदाहरण हैं। आपको बताना है क्या सही हो जाएगा। बिल्कुल, बहुत बढ़िया, शानदार, बिल्कुल ठीक है। माउस, ट्रैक बॉल, जॉयस्टिक निम्नलिखित में से किसके उदाहरण हैं, आपको बताना है प्यारे बच्चे। हाँ जी, माउस, ट्रैक बॉल और आपके जॉयस्टिक, ये तीनों किसके उदाहरण हैं? क्या ये डाटा कलेक्ट करते हैं? नहीं भाई। क्या ये मल्टीमीडिया डिवाइसेस हैं? नहीं भाई। क्या इनसे गाना वाना सुन सकते हो? नहीं सर। वीडियो देख सकते हो? नहीं सर। क्या ये पेन, पेन से इनपुट डिवाइसेस है? नहीं, सारे तो नहीं है। तो ये एक तरीके से पॉइंटिंग डिवाइस है। ये कैसे डिवाइसेस हैं? पॉइंटिंग डिवाइस हैं, या इनपुट डिवाइस भी इन्हें कह सकते हो। माउस, ट्रैक बॉल और जॉयस्टिक ये सारे के सारे पॉइंटिंग डिवाइस हैं, याद रखिएगा बिल्कुल। जी हाँ, ये इनपुट डिवाइस से क्या करते हैं? ये इनपुट डिवाइस द्वारा डाटा को, ये क्या करते हैं? इनपुट डिवाइस द्वारा डाटा को, डाटा को कहाँ भेज देते हैं? डाटा को, डाटा का निर्देश, डाटा का जो निर्देश या कमांड है, डाटा का जो निर्देश या कमांड है, या कमांड है, ये कमांड कहाँ देते हैं? कंप्यूटर को देते हैं, कंप्यूटर को देते हैं, याद रखिएगा। यानी कि ये इनपुट डिवाइस जो है, जो डाटा होता है, उस डाटा को कमांड देते हैं कहाँ पर? उस डाटा की कमांड देते हैं कहाँ पर? कंप्यूटर को देते हैं। जी हाँ, याद रखिएगा।
हाँ बिल्कुल, हाँ बिल्कुल बिल्कुल है, बहुत बढ़िया प्यारे बच्चे, वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं, ठीक है, आगे बढ़ते हैं साथियों। स्क्रॉल, अब जैसे ये माउस है तो माउस तीन प्रकार के होते हैं। ये जो माउस है ना, ये माउस तीन प्रकार के होते हैं। कौन कौन से, कौन कौन से माउस होते हैं एक बार देख लीजिए। सबसे पहला तो होता है आपका मैकेनिकल माउस, मैकेनिकल माउस होता है, मैकेनिकल माउस होता है। मैकेनिकल माउस के अलावा अगर मैं बात करूं तो ऑप्टिकल माउस होता है, ऑप्टिकल, ऑप्टिकल माउस होता है, ऑप्टिकल माउस होता है। ऑप्टिकल माउस के अलावा मैं बात करूं तो अगला होता है आपका cordless mic, cordless mouse, cordless mouse, cordless mouse, याद रखिएगा, ठीक है। तो ये कुछ आपके, जी हाँ, याद रखना है। स्क्रॉल बार से हम क्या कर सकते हैं, क्या करते हैं स्क्रॉल बार से, एक बार सभी प्यारे बच्चे बताइएगा। हाँ, बुक ऑफर में बिल्कुल मिलेगी, मिलेगी आशीष जी, हेल्पलाइन नंबर से एक बार आप कर सकते हैं संपर्क। स्क्रॉल बार से हम कर सकते हैं नेट बंद, नेट ओपन, मैटर ऊपर या नीचे, मैटर को डिलीट या उपरोक्त सभी। जो आपका स्क्रॉल बार होती है इस जो साइड में होती है, जैसे कोई आपने जब देखी होगी, विंडो देखी होगी, स्क्रीन देखी होगी, तो इधर साइड में आपको स्क्रॉल बार दी होती है। इस स्क्रॉल बार से आप क्या कर सकते हो बताइए, आपसे प्रश्न ये पूछ रहा है। हाँ हाँ ठीक है, ठीक है प्यारे बच्चे, मैटर को आप ऊपर या नीचे कर सकते हैं, आप मैटर को ऊपर कर सकते हैं, मैटर को नीचे कर सकते हैं। ये आप माउस के द्वारा भी कर सकते हैं, माउस के द्वारा भी कर सकते हैं। माउस में जो स्क्रॉलर लगा होता है, स्क्रॉलर लगा होता है, इस स्क्रॉलर की मदद से, इस स्क्रॉलर की मदद से आप ऊपर या नीचे कर सकते हैं, याद रखिएगा। बहुत बढ़िया रेसर सुरजीत जी, नितिन फौजदार जी, बिल्कुल, अविनेश सेन जी, बिल्कुल सही बात है। अगला प्रश्न आपके सामने है, ध्यान से देखिए और उत्तर करने की कोशिश कीजिए। माउस के दो मानक बटनों के बीच स्थित व्हील का क्या प्रयोग होता है, आपको बताना है। माउस के दो मानक बटन होते हैं, कौन कौन से? आपने माउस देखा होगा, बिल्कुल इस प्रकार से माउस का एक लेफ्ट बटन होता है, लेफ्ट बटन होता है, एक राइट बटन होता है, राइट राइट बटन होता है। कौन सा? राइट बटन होता है, राइट बटन होता है। लेफ्ट से, लेफ्ट बटन से आप क्या करते हैं, किसी चीज को आप क्लिक करके सेलेक्ट कर सकते हैं। राइट बटन से आप एक, एक मेनू बार आप खोल सकते हैं, राइट क्लिक करते ही एक कमांड बॉक्स खोल सकते हैं और वहां से फोल्डर वगैरह क्रिएट कर सकते हैं। और यहीं पर बीच में एक स्क्रॉल बार लगी होती है, एक व्हील लगा होता है, जिससे आप क्या कर पाते हैं, तो जिससे साथियों आप स्क्रॉल कर सकते हैं। जी हाँ, स्क्रॉल कर सकते हैं जी, ऊपर नीचे कंटेंट कर सकते हैं, याद रखिएगा। क्या इतनी बातें क्लियर हैं, यस और नो? बिल्कुल, बहुत बढ़िया।
आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने है, कंप्यूटर सिस्टम में कौन सी युक्ति की कीबोर्ड के विपरीत या अपोजिट कार्य करती है? तो कीबोर्ड, ध्यान से देखिएगा, प्रश्न बहुत घुमा रहा है, लेकिन क्या हम घूमेंगे? नहीं सर, हम नहीं घूमेंगे। Which device in a computer system is opposite to the keyboard? Keyboard के विपरीत कार्य कौन सा करता है जो कीबोर्ड के तरह कार्य ना करके कीबोर्ड के विपरीत कार्य करता है? ट्रैक बॉल, जॉयस्टिक, माउस या printer? Which one is the right answer? क्या लगता है प्यारे बच्चों, कौन ऐसा कार्य करता है? तो ट्रैक बॉल तो बिल्कुल माउस की तरह ही काम करता है कि मतलब track ball, track ball, joystick और माउस, ये सब तो आपके कीबोर्ड की तरह ही काम करते हैं, क्योंकि ये सभी के सभी एक काम जरूर करते हैं। वे क्या है? डाटा को इनपुट कराते हैं, क्योंकि ये सभी के सभी क्या हैं? इनपुट डिवाइस हैं। तो डाटा का इनपुट कराते हैं सिस्टम के अंदर। बाकी ये जो प्रिंटर है प्यारे बच्चों, ये एक आउटपुट डिवाइस है। तो ये कंप्यूटर से प्राप्त डाटा को लोगों के सामने प्रिंट प्रीव्यू कराता है, प्रिंट व्यू कराता है, या फिर आपके डाटा को प्रिंट करा के आपको हार्ड कॉपी में उस डाटा का आउटपुट दे देता है। यानी कि यहाँ जो कंप्यूटर है, कंप्यूटर सिस्टम में ये तीनों एक समान, प्रिंटर आपका अलग है क्योंकि ये आउटपुट है। क्या इतनी बातें क्लियर हैं सभी प्यारे बच्चों को? यस और नो एक बार सभी लोग बताइएगा। हाँ जी सर, क्लियर है। अगला प्रश्न आपके सामने है, ध्यान से पढ़िए। निम्नलिखित में से कौन कंप्यूटर के कार्य के लिए उत्तरदायी नहीं है? कंप्यूटर के कार्य के लिए कौन उत्तरदायी नहीं है, एक बार बताइएगा। क्या आपका कीबोर्ड में विद्यमान अनेकों कुंजियां, कीज, या फिर वीडियो ग्राफिक्स वर्ड का नाम, या प्रोसेसर की लॉक स्पीड, या फिर आपकी वीडियो ग्राफिक्स वर्ड की मेमोरी, या प्रोसेसर में उपलब्ध अनेकों कोर। तो कौन जिम्मेदार नहीं है आपके कंप्यूटर के कार्य के लिए? Which of the following is not responsible for the working of computer? अगर कंप्यूटर से इस कार्य को, इनमें से कोई एक कार्य हटा दिया जाए फिर भी कंप्यूटर कार्य करेगा, तो कौन सी चीज आपकी जिम्मेदार नहीं है? क्या आप बताइए, बिना प्रोसेसर के, बिना प्रोसेसर के क्या कोई कंप्यूटर चल सकता है? नहीं सर, नहीं चल सकता। क्या प्रोसेसर की, प्रोसेसर की जो क्लॉक स्पीड है इसके बिना? नहीं, बिल्कुल नहीं। क्या वीडियो ग्राफिक्स के बिना आपको कुछ दिखेगा ही नहीं? तो वीडियो ग्राफिक्स वर्ड का नाम, जी हाँ, ये सब जरूरी है, जरूरी है। लेकिन कीबोर्ड में विद्यमान अनेकों कुंजियां नहीं भी होना, तब भी आप कंप्यूटर को माउस के माध्यम से चला सकते हैं, माउस के माध्यम से चला सकते हैं। जी हाँ, तो ए ऑप्शन आपका यहाँ पर गलत है। ठीक है, अगला प्रश्न आपके सामने, आप कंप्यूटर में डेटा एंटर करने के लिए निम्नलिखित में से किसका प्रयोग करते हैं? डेटा एंटर करने के लिए स्क्रीन का, कीबोर्ड का, प्लॉटर का, प्रिंटर का या स्पीकर का? बताइए किसका प्रयोग करते हैं प्यारे बच्चे? सभी लोगों को बताना है, आप कंप्यूटर में डाटा एंटर कराने के लिए निम्नलिखित में से किसका प्रयोग करते हैं? बताइए डाटा एंटर कौन करता है? एक बार बताएंगे, which of the following do use to enter a data in a computer. तो आपको बताना है सही क्या हो जाएगा। जी हाँ, इनपुट जो डिवाइस होता है, जो इनपुट डिवाइस होता है कंप्यूटर के अंदर डाटा एंटर कौन कराता है? तो यही कराता है। तो इनपुट डिवाइस अपना यहाँ पर सिर्फ एक ही दिख रहा है, क्यों एक ही दिख रहा है? ये आपका कीबोर्ड दिख रहा है। तो कीबोर्ड एकदम सही उत्तर हो जाएगा। बाकी स्क्रीन, प्लॉटर, प्रिंटर, स्पीकर, ये सारे के सारे क्या है प्यारे बच्चे? आउटपुट डिवाइस हैं। तो प्रश्न चाहे जैसे घुमा के आए, क्या हमसे गलत होगा, क्या हमसे गलत होगा? नहीं सर, हमसे गलत नहीं होगा, ये बात ध्यान रखनी है प्यारे बच्चों। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न ध्यान से देखिएगा। किसी कंप्यूटर की कीबोर्ड में आमतौर पर डैश फंक्शन कुंजियां होती हैं, ग्यारह, दस, बारह या सोलह। बताइए प्यारे बच्चे कितनी कुंजियां होती हैं? जो फंक्शन कुंजियां होती हैं कितनी होती हैं? मुस्ताक जी, अवनीश जी, यशवंत जी, नितिन जी, हाँ जी जल्दी से बताइए। बिल्कुल बहुत बढ़िया, सही उत्तर दे रहे हैं सभी प्यारे बच्चे। आर्मी बॉय मोहित जी, बिल्कुल फैक्ट, ठीक है फैक्ट जी, बिल्कुल नीरज यादव जी, बहुत शानदार, बहुत शानदार। पवन जी बहुत बढ़िया। बारह फंक्शन कुंजियां होती हैं, बारह फंक्शन कुंजियां होती हैं, ध्यान रखिएगा। कितनी होती हैं? बारह फंक्शन कुंजियां होती हैं। कीबोर्ड में कितनी होती हैं एक बार कमेंट करके बताइए। कीबोर्ड में कितनी कुंजियां होती हैं कीबोर्ड के अंदर बताइए। कंट्रोल शिफ्ट और आल्ट को डैश कुंजियां कहते हैं, एडजस्टमेंट, फंक्शन, मॉडिफायर या शहर। कंट्रोल शिफ्ट और ऑल्ट को डैश कुंजियां कहते हैं। कौन सी कुंजियां कहते हैं बताइए एक बार सभी प्यारे बच्चे, कौन सी कुंजियां कहते हैं एक बार फटाफट बता दीजिए। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, हाँ जी बिल्कुल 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 ठीक है, बहुत ही शानदार उत्तर दे रहे हैं सभी प्यारे बच्चे, बिल्कुल वेरी गुड वेरी गुड। इनको आप लोग किस नाम से जानते हैं? मॉडिफायर कीज के नाम से जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? मॉडिफायर कीज। तो आपका कंट्रोल है C T R L, control shift S H I F T shift और A L T alt, A L T alt, ये तीनों की तीनों क्या है प्यारे बच्चे, ये ध्यान रखिएगा आपकी मॉडिफायर कीज हैं। ये तीनों की तीनों क्या है? मॉडिफायर कीज हैं, याद रखिएगा। और कीबोर्ड में लगभग एक सौ चार जो आपका स्टैंडर्ड कीबोर्ड होता है इसमें एक सौ चार कीज पाई जाती हैं, ध्यान रखिएगा।
कीबोर्ड कीज जिन्हें विशेष कार्यों के लिए प्रोग्राम किया जाता है उन्हें डैश कहते हैं। क्या कहते हैं? डैश कहते हैं। यानी कि याद रखिएगा कौन सा कीबोर्ड कीज जिन्हें विशेष के लिए प्रयोग किया जाता है, वे क्या फंक्शन कीज हैं, एरो कीज हैं, पेज अप पेज डाउन है, शिफ्ट या ऑल्ट है, या इनमें से कोई नहीं है। बताइए क्या लगता है सही कौन सा हो जाएगा? बिल्कुल बिल्कुल प्यारे बच्चे, ये आपकी क्या हो जाती हैं, फंक्शन कीज कहलाती हैं, जो विशेष कार्य के लिए किया जाता है जिन्हें, ठीक है। हाँ, जैसे एफ ऑल्ट के साथ एफ मॉडिफायर कीज के साथ अगर एफ फोर का इस्तेमाल फंक्शन कीज का इस्तेमाल करोगे तो क्या हो जाएगा, शट डाउन के लिए ऑप्शन आ जाएगा, प्रोग्राम आपका क्लोज हो जाएगा, जो करंट प्रोग्राम है वे क्लोज हो जाएगा, याद रखना प्यारे बच्चे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। कैप्स लॉक की को टॉगल की क्यों कहते हैं? आपको बताना है जो कैप्स लॉक की होती है उसको टॉगल की क्यों कहते हैं, टॉगल जो की है वो क्यों कहलाती है? आपके सामने ऑप्शन है, ध्यान से पढ़िए। क्योंकि हर बार प्रेस करने पर इसका फंक्शन आगे पीछे जाता है, क्या ये सही ऑप्शन है? क्योंकि इसका प्रयोग नंबर एंटर करने के लिए नहीं किया जाता है, क्योंकि इसका प्रयोग डिलीट करने के लिए नहीं किया जाता है, क्योंकि इसका प्रयोग इंसर्ट करने के लिए नहीं किया जाता है, या ई इनमें से कोई नहीं। ना तो ये सही, ना तो ये सही, ना तो ये सही, सही कौन सा? ए ऑप्शन। क्योंकि जो भी इसमें फंक्शन होता है, मान लीजिए कैप्स लॉक आपने ऑन करा तो कैपिटल लेटर पर टाइप होगा, कैप्स लॉक ऑफ करा तो स्मॉल लेटर पर टाइप होगा। तो इसका मतलब क्या है प्यारे बच्चे, ये फंक्शन आगे पीछे यहाँ पर हो जाता है, याद रखिएगा फंक्शन आगे पीछे हो जाता है। ए ऑप्शन आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से क्या मल्टीमीडिया प्रोजेक्शन प्रेजेंटेशन का हिस्सा नहीं है? मल्टीमीडिया प्रेजेंटेशन का हिस्सा नहीं है आपसे पूछ रहा है। ग्राफिक्स, ऑडियो, मेमोरी या कीबोर्ड या वीडियो। तो मल्टीमीडिया के अंदर क्या क्या आता है और क्या नहीं आता, तो आपसे पूछा है कौन सा हिस्सा नहीं है, तो जो नहीं आता उसको मत, उसको टिक करना है। तो कौन सा नहीं आता जरा सा एक बार बता दीजिए सभी प्यारे बच्चे, क्या लगता है सही कौन सा हो जाएगा? बिल्कुल, बहुत बढ़िया, शानदार, जबरदस्त, जिंदाबाद। हाँ जी, बिल्कुल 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 ठीक है। तो आपका यहाँ पर मेमोरी कीबोर्ड आपका एकदम सही उत्तर हो जाएगा। कौन सा? मेमोरी कीबोर्ड, हाँ एकदम सही उत्तर हो जाएगा मेमोरी कीबोर्ड। विशाल पासवान जी, हाँ जी, सूरज कुमार जी, ये बातें क्लियर रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ा जाए। हाँ जी, मानक विंडोज के कुंजी पटल पर कुंजियों की संख्या बताएं, कितनी कुंजियां होती हैं? अब जरा सा प्रश्न पूछा ये आपसे पहले भी है, लेकिन प्रश्न की भाषा बदल दी, भाषा बदल दी तो आधे बच्चे गलत कर जाएंगे, अभी देखना। मानक विंडोज के कुंजी पटल पर कुंजियों की संख्या 12, 11, 13 या 10। जी हाँ बताइए क्या लगता है सही क्या हो जाएगा?
हाँ जी, बहुत बढ़िया। जिन बच्चों को पता है कि मानक पटल का मतलब होता है क्या भाई, ये फंक्शन कीज की ही बात कर रहा है, फंक्शन कीज की ही बात कर रहा है। तो फंक्शन कीज तो हमने पहले भी पढ़ी है भाई, बारह है, ठीक है। कंप्यूटर गेम खेलने में किसका प्रयोग सर्वाधिक होता है, बताइएगा। कंप्यूटर गेम खेलने में किसका प्रयोग सर्वाधिक होता है, बताइए प्यारे बच्चों, क्या लगता है? कीबोर्ड का, माउस का, टच स्क्रीन का या मॉडम का? मॉडम का अर्थ क्या होता है भाई? मॉडम का होता है मॉड्यूलेटर और डीमॉड्यूलेटर, मॉड्यूलेटर, मॉड्यूलेटर और डीमॉड्यूलेटर, डी मॉड्यूलेटर, मॉड्यूलेटर याद रखना। मॉड्यूलेटर क्या करता है? एनालॉग को डिजिटल में, डीमॉड्यूलेटर डिजिटल को एनालॉग में, ऐसे चेंज होता है। ठीक है भाई, आई बात समझ में? ठीक है, बहुत बढ़िया, वेरी गुड, वेरी गुड प्यारे बच्चों, बहुत ही शानदार उत्तर, बहुत ही शानदार उत्तर। क्या भैया सबसे ज्यादा गेम वगैरह में उपयोग होता है कीबोर्ड? कीबोर्ड, कीबोर्ड का प्रकार है, कीबोर्ड का प्रकार क्या है? Serial keyboard, parallel keyboard, A या बी, सी या डी, आपको बताना है, क्या लगता है? ठीक है भैया, आई बात समझ में? तो यहाँ पर डी ऑप्शन एकदम एक्यूरेट हो जाएगा भाई, डी ऑप्शन एकदम एक्यूरेट हो जाएगा। इनमें से कोई नहीं है, नहीं है मतलब कि कीबोर्ड का भैया ऐसा कोई प्रकार होता नहीं है। वैसे तो आजकल वायरलेस कीबोर्ड या कॉर्डलेस कीबोर्ड भी आते हैं, और ठीक है, जो ब्लूटूथ से भी कनेक्ट होते हैं और जो कि वायरलेस भी होते हैं। तो खैर ऐसा तो कोई कीबोर्ड नहीं है, याद रखिएगा। कंप्यूटर के कीबोर्ड में कितनी वर्णमालाओं की की होती है, बताना है। चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, बताइए क्या लगता है सही क्या हो जाएगा? बताइए सही क्या हो जाएगा, फटाफट उत्तर दीजिए। कंप्यूटर के कीबोर्ड में कितनी वर्णमालाओं की की होती है? हाँ सर जी, हेल्पलाइन नंबर पर कॉल नहीं लग रही है, लग जाएगी प्यारे बच्चे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, समझ रहे हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बिल्कुल बिल्कुल साथियों, हम्म ठीक है भैया, आई बात समझ में। वैसे तो वर्णमालाओं का मतलब है A to Z, A to Z कितनी होती है भाई? छब्बीस होती है टोटल। कितनी होती है? छब्बीस होती है। सत्ताईस कौन बता रहा है? ऐसे नहीं बताना था। ये कितनी होती? छब्बीस होती है, ध्यान रखना।
डैश की टोंगल की का क्या एक उदाहरण है? टोंगल की कौन सी है इसमें बताओ? ऑल्ट है, शिफ्ट है, कंट्रोल है, स्केप है या कैप्स लॉक है? वो काम जो एक बार हो जाए और फिर दोबारा हो जाए, फिर वही हो जाए, तो ऐसी की आपकी टोंगल की कहलाती है। तो फिर भाई क्या ऑल्ट से ऐसा कोई कार्य होता है? नहीं सर। शिफ्ट से नहीं सर। जी हाँ, कंट्रोल से नहीं सर, स्केप से नहीं सर। तो क्या आपका सही उत्तर हो जाएगा? कैप्स लॉक से। कोई भी चीज जो है, हाँ ठीक है। हम्म। निम्नलिखित में से कौन सा, कौन आउटपुट डिवाइस नहीं है? कौन आउटपुट डिवाइस नहीं है, एक बार बताना है प्यारे बच्चे। कौन सा आउटपुट डिवाइस नहीं है? मॉनिटर, टच स्क्रीन, प्रिंटर या प्लॉटर? बताइए क्या लगता है? राजवीर महोर जी बताइए, नितिन जी, हाँ क्या लगता है सही क्या हो जाएगा? कौन सा आउटपुट डिवाइस नहीं है? मॉनिटर, टच स्क्रीन, प्रिंटर या plotter? Monitor, touch screen, printer या प्लॉटर, कौन सा आउटपुट डिवाइस नहीं है? तो भाई देखिए आपका ये जो टच स्क्रीन है ना, एक प्रकार से आप इसे इनपुट डिवाइस या इनपुट आउटपुट दोनों डिवाइस, आईओ डिवाइस की कैटेगरी में रख सकते हो। टच स्क्रीन से आप क्या है चीज़ों को इनपुट दे रहे हो। मॉनिटर आपका क्या है, एक आउटपुट डिवाइस है, मुख्य आउटपुट डिवाइस है जिससे आप चीज़ों को प्राप्त करते हो। प्रिंटर एक आउटपुट डिवाइस है, प्लॉटर एक आउटपुट डिवाइस है, ये बात याद रखना। तो आउटपुट डिवाइस नहीं कौन सा है? टच स्क्रीन, ये बात ध्यान रखोगे, बिल्कुल ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं। कंप्यूटर स्पीकर या हेडफोन किस प्रकार के उपकरण हैं बताइए? कंप्यूटर स्पीकर या हेडफोन किस प्रकार के उपकरण हैं? आउटपुट, इनपुट, स्टोरेज या सॉफ्टवेयर? क्या लगता है साथियों क्या सही हो जाएगा? कंप्यूटर स्पीकर या हेडफोन किस प्रकार के? हाँ, जिन भी चीजों से आप डाटा प्राप्त करें बाहर, वे आपका क्या हो जाता है? आउटपुट। तो ये आपके आउटपुट प्रकार के उपकरण हैं, ध्यान रखिएगा। किस प्रकार के उपकरण हैं? आउटपुट प्रकार के उपकरण हैं, इन्हें ध्यान रखिएगा। ध्यान रखेंगे, यस और नो? बिल्कुल। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रिंटर की, प्रिंटर, कीबोर्ड और मॉडम जैसी बाहरी डिवाइसेस क्या कहलाती हैं? Add on devices, peripheral devices, extra hardware devices, PC expansion slot and ons या स्पेशल बाइस। आपको बताना है क्या लगता है क्या कहलाती हैं?
बताइए। External devices like printer, keyboard and modem are called. Modem का फुल फॉर्म पहले भी बताया है, मॉड्यूलेटर डीमॉड्यूलेटर होता है, मॉड्यूलेटर डीमॉड्यूलेटर होता है, याद रखिएगा। और वो जो भी डिवाइस बाहर से आपकी कनेक्ट की जाती है, चाहे वो कीबोर्ड हो, चाहे मॉडम हो, चाहे प्रिंटर हो, चाहे माउस हो, ये सारी चीज़ें क्या कहलाती हैं? पेरीफेरल डिवाइसेस कहलाती हैं। क्या कहलाती हैं प्यारे साथियों? पेरीफेरल डिवाइसेस, पेरीफेरल डिवाइसेस कहलाती हैं, ध्यान रखना, ठीक है, ठीक है, याद रखो ना। हाँ, और ये पेरीफेरल डिवाइसेस क्या करते हैं? एक्सपेंड करते हैं फंक्शनैलिटी को, एक्सपेंड करते हैं कंप्यूटर की फंक्शनैलिटी को, करते हैं कंप्यूटर की फंक्शनैलिटी को, कंप्यूटर की फंक्शनैलिटी को, फंक्शनैलिटी को, फंक्शनैलिटी को, याद रखना इस बात को। रखोगे याद? यस और नो एक बार बता दो सभी प्यारे बच्चे। हाँ जी, बहुत बढ़िया, बिल्कुल बहुत बढ़िया, शानदार रवि जी, सरकारी बाबू जी। आई बात समझ में? क्लियर है? यस और नो एक बार बता दो। हाँ जी क्लियर है गुरु जी, चलो बहुत बढ़िया, आगे बढ़े। हाँ, सबसे कॉमन इनपुट डिवाइसेस में से डैश शामिल है, आपको बताना है सबसे कॉमन इनपुट डिवाइसेस कौन सी हैं। मॉनिटर व कीबोर्ड है, मॉनिटर व माउस है, माउस व कीबोर्ड है, प्रिंटर व माउस है, प्रिंटर व स्कैनर है। क्या लगता है सही क्या हो जाएगा बताइए। हम्म हम्म सबसे कॉमन इनपुट डिवाइसेस में से शामिल हैं। हम्म इनपुट पूछ रहा हूं बेटा, जो लोग ई ऑप्शन लगा रहे हो बताना, प्रिंटर, प्रिंटर क्या इनपुट डिवाइस है? नहीं। स्कैनर तो है, चलो ठीक है। माउस इनपुट डिवाइस है क्या? प्रिंटर इनपुट डिवाइस है? नहीं, तो ये भी ऑप्शन गलत हो गया। माउस व कीबोर्ड ये हो सकता है, ये हो सकता है, तो यही तो सही है, माउस व कीबोर्ड, माउस व कीबोर्ड, ठीक है, याद रखना, रखोगे? हाँ, ये दोनों नहीं हो सकते क्योंकि मॉनिटर आउटपुट है, मॉनिटर आउटपुट। चलो आई बात समझ में? चलो बहुत बढ़िया। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कंप्यूटर के लिए कौन सी डिवाइस एक इनपुट डिवाइस नहीं है? कंप्यूटर के लिए एक इनपुट डिवाइस नहीं है, कीबोर्ड, माउस, स्कैनर या मॉनिटर, बताइए।
क्या लगता है सही क्या हो जाएगा? हाँ जी बताइए प्यारे बच्चों, सही क्या हो जाएगा? फटाफट उत्तर देना है सभी प्यारे बच्चों को। बहुत बढ़िया, शानदार, जोरदार, जबरदस्त, जिंदाबाद। मॉनिटर नहीं है, मॉनिटर एक आउटपुट। आउटपुट तैयार करने में ये शामिल है, आउटपुट तैयार करने में ये शामिल है, क्या शामिल है बताइए? बाहरी विश्व से सूचना स्वीकार करना, दूसरे कंप्यूटर के साथ कम्युनिकेशन करना, सूचना मूव करना तथा उसका भंडारण करना, बाहरी विश्व को सूचनाएं कम्युनिकेट करना। बताइए क्या लगता है सही क्या हो जाएगा? Which is the right answer? क्या लगता है, क्या लगता है सही उत्तर कौन सा होगा आपके हिसाब से? सही उत्तर कौन सा होना चाहिए? आउटपुट तैयार करने में बाहरी विश्व बाहरी विश्व को सूचनाएं कम्युनिकेट करना, ये ऑप्शन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, क्योंकि जो भी आपका आउटपुट है उसका मतलब यही होता है कि जो बाहरी विश्व है, जो कंप्यूटर से अलग दुनिया है, उसको सूचनाएं या तो सॉफ्ट कॉपी के रूप में दोगे या तो हार्ड कॉपी के रूप में दोगे। हाँ जी, अगर मैं इनपुट इनपुट की बात करता तब बाहरी विश्व से सूचना को स्वीकार करना होता। बाहरी विश्व को सूचना कम्युनिकेट करना यानी बताना कि कंप्यूटर से ये आउटपुट प्राप्त हुआ है, ये आपका किसके अंतर्गत आता है? तो आउटपुट के अंतर्गत आता है। इनपुट के अंतर्गत सूचना लेना, आउटपुट के अंतर्गत सूचना देना, ये बात दोनों आपको ध्यान रखनी है। रखोगे? हाँ जी जितेंद्र जी बिल्कुल। दो प्रकार के आउटपुट डिवाइस कौन से हैं? आपको बताना है दो प्रकार के आउटपुट डिवाइस कौन से हैं, फटाफट बता दीजिएगा। मॉनिटर और प्रिंटर, स्टोरेज डिस्क, कीबोर्ड और माउस, विंडोज, इनमें से कोई नहीं। क्या लगता है, क्या लगता है प्यारे साथियों, फटाफट बताना है। हाँ जी, दो प्रकार के आउटपुट डिवाइस कौन से हैं बताइए। आउटपुट डिवाइस पूछा है साधारण, अब इसमें इनपुट वाला दिमाग मत लगाना। हाँ जी बिल्कुल, इनपुट पूछता तो कीबोर्ड और माउस लगा देते, लेकिन आपसे पूछा क्या है, आउटपुट पूछा है, तो आउटपुट प्यारे बच्चे मॉनिटर और प्रिंटर यहां पर सही हो जाएगा, यानी ये आपका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। ध्यान रखना, रखोगे ध्यान, यस और नो? बिल्कुल। आउटपुट डिवाइस का प्रयोग करके आप डैश कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं? डैश कर सकते हैं। क्या? Data input, data store, data scan, data view या प्रिंट। तो आउटपुट डिवाइस का प्रयोग करके आप क्या कर सकते हैं बताइए, क्या कर सकते हैं? हाँ जैसे ही आप आउटपुट डिवाइस का प्रयोग करेंगे तो आपको या तो डाटा को देख पाएंगे या डाटा को व्यू पर व्यू कर पाएंगे या डाटा का प्रिंट यहाँ पर आप प्राप्त कर पाएंगे और उसे हार्ड कॉपी में अपने साथ ले जाएंगे। यानी डाटा प्रिंट या व्यू आपका यहाँ पर ये चीजें होती हैं। आउटपुट से आपको या तो व्यू प्राप्त होगा, प्रीव्यू प्राप्त होगा या फिर आपको प्रिंट प्राप्त होगा। ये बात याद रखना। रखोगे? हाँ जी बिल्कुल। चलिए आगे बढ़ते हैं। मॉड्यूलेटर डिमॉड्यूलेटर का सामान्य नाम क्या है? कनेक्टर, ज्वाइनर, नेटवर्क या मॉडेम? सामान्य नाम बताइए मॉड्यूलेटर डिमॉड्यूलेटर का, जो आपके एनालॉग सिग्नल को, एनालॉग सिग्नल को, एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में बदल देते हैं और डिजिटल सिग्नल को एनालॉग सिग्नल में बदल देते हैं। बताइए प्यारे साथियों, क्या लगता है, क्या लगता है सही क्या हो जाएगा? फटाफट बताइएगा सभी प्यारे बच्चे। हाँ जी बहुत बढ़िया, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। कौन सा सही उत्तर हो जाएगा? तो एकदम मॉडम एकदम सही उत्तर हो जाएगा, डी एकदम सही उत्तर हो जाएगा। निम्न में से निर्गत युक्ति आउटपुट डिवाइस कौन सी है? निम्न में से निर्गत युक्ति आउटपुट डिवाइस कौन सी है आपको बताना है। LCD monitor, LCD monitor, LCD CRT monitor, LED monitor या ये सभी। तो निर्गत युक्ति कौन सी है, आउटपुट डिवाइस कौन सी है आपको बताना है। हाँ, आउटपुट डिवाइस कौन सी है? देखिए, हाँ, चाहे एग्जामिनर चाहे जैसे भी घुमाए, मॉनिटर तो मॉनिटर है, मॉनिटर कैसा भी हो वो आउटपुट डिवाइस ही रहेगा। मॉनिटर कैसा भी हो वे आउटपुट डिवाइस ही रहेगा, यानी ऑल ऑफ the is और आपका ये सभी, ये दोनों ऑप्शन, मतलब ये ऑप्शन आपका सही है, तीनों के तीनों आपके आउटपुट डिवाइस हैं, ये बात ध्यान रखना। रखोगे ध्यान? यस और नो एक बार सभी प्यारे बच्चे बता दीजिए, एक बार सभी लोग बताइए कि समझ आ रहा है, यस और नो एक बार बताइए फटाफट, सभी प्यारे बच्चे बताएंगे बिल्कुल। हाँ जी, क्या इतनी बातें क्लियर हैं? यस और नो एक बार बता दीजिए। हाँ जी ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। कंप्यूटर द्वारा निकाला गया रिजल्ट कहलाता है क्या? कंप्यूटर द्वारा निकाला गया रिजल्ट क्या कहलाता है एक बार बता दीजिए सभी लोग। कंप्यूटर द्वारा, हाँ जी, कंप्यूटर द्वारा निकाला गया रिजल्ट क्या कहलाता है? आउटपुट कहलाता है, मेमोरी कहलाता है, इनपुट कहलाता है या डाटा? कंप्यूटर द्वारा निकाला गया रिजल्ट क्या कहलाता है बताइए। हाँ फटाफट बताइएगा सभी प्यारे बच्चे, आउटपुट कहलाता है। क्या कहलाता है? आउटपुट कहलाता है। इनमें से कौन सी मेमोरी को लगातार फ्रेश या ताज़ा करना पड़ता है? कौन सी मेमोरी को फ्रेश या ताज़ा करना पड़ता है? तो आप लोग बताएंगे। देखिए दो तरह की मेमोरी हमने पढ़ी थी रैम के अंतर्गत, एक पढ़ी थी एस रैम, स्टैटिक रैम, एक पढ़ी थी आपकी dynamic RAM. Dynamic RAM, dynamic RAM, static RAM ऐसी थी कि स्टैटिक रैम को रिफ्रेश नहीं करना पड़ता था, रिफ्रेश नहीं करना पड़ता, ये अपने आप रिफ्रेश होती है। और जो डायनेमिक रैम है ये प्यारे बच्चे अपने आप रिफ्रेश नहीं होती, इसे बार बार रिफ्रेश करना पड़ता था। आपने देखा होगा आपके ज़माने में एक फ़ोन होता होगा, उस फ़ोन में आपको बार बार क्लीनर क्लीनर का यूज़ करना पड़ता है जिससे आपका डाटा क्लीन होता था। तो वहाँ पर आपकी डी रैम यानी गतिमान रैम, गतिमान रैंडम एक्सेस मेमोरी आपकी इस्तेमाल होती थी, याद रखिएगा। ठीक है, आई बात समझ में? चलो आगे बढ़ते हैं। रैम की दक्षता बढ़ाने के लिए प्रयुक्त फ्री हार्ड डिस्क स्पेस को क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? रैम की क्षमता बढ़ाने के लिए प्रयुक्त फ्री हार्ड डिस्क स्पेस को क्या कहते हैं? Cache, flash memory, ROM, virtual memory या वॉलेटाइल मेमोरी? बताइए क्या कहते हैं? वर्चुअल मेमोरी कहते हैं। क्या कहते हैं? वर्चुअल मेमोरी कहते हैं। रैम की क्षमता बढ़ाने के लिए जो फ्री हार्ड डिस्क स्पेस है उसको हम लोग वर्चुअल मेमोरी के नाम से जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं? वर्चुअल मेमोरी के नाम से जानते हैं। क्या ये बातें क्लियर हैं? यस और नो? बिल्कुल, बहुत बढ़िया, ठीक है। चलिए ये आज का आखिरी प्रश्न, ध्यान से देखिएगा, ठीक है। निम्न में से कौन एक इंपैक्ट प्रिंटर नहीं है? कौन सा एक इंपैक्ट प्रिंटर नहीं है? प्रिंटर दो प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं प्रिंटर? प्रिंटर बेटा दो प्रकार के होते हैं। एक होता है इंपैक्ट प्रिंटर, एक होता है इंपैक्ट, एक होता है non impact. Non impact, non impact. जो इंपैक्ट प्रिंटर होता है साथियों, जो इंपैक्ट प्रिंटर होता है, ध्यान रखिएगा इसका, इसमें जो आपके खासकर डेजी व्हील, डेजी व्हील के बाद ड्रम प्रिंटर, ड्रम के बाद आपका dot matrix printer, chain printer, ये सारे आते हैं। नॉन इंपैक्ट में इंकजेट प्रिंटर आता है, इंकजेट प्रिंटर आता है, और इसके अलावा लेजर प्रिंटर आता है, लेजर प्रिंटर आता है, प्रिंटर प्रिंटर आता है नॉन इंपैक्ट में। तो आपसे पूछा है कौन सा एक इंपैक्ट प्रिंटर नहीं है, तो आपका जो इंजेक्ट प्रिंटर है, इंकजेट प्रिंटर है, ये इंकजेट प्रिंटर आपका इंपैक्ट प्रिंटर नहीं है। इंपैक्ट मतलब जो प्रिंट करते वक्त प्रभाव छोड़े, जैसे डेजी व्हील में क्या है, व्हील इंपैक्ट करता है, चेन में चेन इंपैक्ट करती है, ड्रम में आपका ड्रम घूमता है उसके ऊपर, डॉट मैट्रिक्स में डॉट डॉट करके प्रिंट करता है। तो ये सारे इंपैक्ट है। बाकी इंकजेट इंपैक्ट नहीं है, इंकजेट नॉन इंपैक्ट में आएगा, लेजर प्रिंटर भी नॉन इंपैक्ट में आएगा। तो आज का आपको होमवर्क क्या है साथियों, अगर मैं आपको थोड़ा सा होमवर्क दे देता हूं तो ध्यान से देख लीजिएगा। आज आपका होमवर्क क्या रहेगा, तो इसे आराम से देखिए। होमवर्क, होमवर्क सारे प्रिंटर के नाम अलग अलग कमेंट करने हैं, प्रिंटर के नाम बताना है, अलग अलग बताना है कौन कौन से प्रिंटर होते हैं। एक तो ये, और दूसरा यहाँ पर बताना है आपको डॉक का फुल फॉर्म क्या होता है, डॉक का फुल फॉर्म क्या होता है, हाँ dot X M L, dot X M L का फुल फॉर्म क्या होता है। ये दोनों तीनों चीजें आपको ढूंढ कर सर्च करके बतानी है साथियों, ये बात याद रखिएगा। रखेंगे याद, यस और नो। कल फिर ठीक इसी समय पे अपनी क्लास होगी ग्यारह बजे से, सभी लोग जुड़िएगा जरूर, मजा आएगा साथियों। धन्यवाद, जय हिंद। पढ़ते रहिए, सीखते रहिए।